Hello students and welcome back to your own channel Sing Creations Education आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूँ CBAC के latest circular के बारे में जो की CBAC ने 29th December यानि की आज जो है release किया है CBAC ने finally class 10th और class 12th की date sheet जो है वो यहाँ पर release कर दी है कि किस दिन आपका कौन सा exam होने वाला है कितना gag होने वाला है और किसी भी fake news पर यहाँ पर believe नहीं करना है जो आपको YouTube पर देखने को मिल रही थी कि date sheet आ गई है date sheet अब आएगी finally जो आपकी date sheet है final date sheet जो है वो यहाँ पर CBAC ने release कर दी है CBAC ने आपर already बताया है कि जो date sheet है वो काफी prior में आपर release की गई है काफी advance में release की गई है ताकि बच्चे जो है properly exam के लिए prepare कर सके almost आप समझ सकते हो two months के जो gap है उसमें आप लोग को बता दिया गया है और यह भी कहा गया है कि अगर कोई student दो subjects के लिए appear हो रहा है तो sufficient gap दिया गया है तो आप यह chances भूल जाओ कि इस CBAC की date sheet में कुछ ने कुछ चेंज आएगा यह जो date sheet है वो बिलकुल final है सभी के लिए और जो neat जैसे exam है जैई main का exam है इन सब को ध्यान में रखते हुए competitive exam को ध्यान में रखते हुए date sheet बनाई गया तो कोई भी clash नहीं है किसी भी examination के साथ यहाँ पर class 10th की date sheet है वो यहाँ पर है मैं class 12th की date sheet पर आ जाती हूँ क्योंकि 10th की date sheet के बारे में already हम discuss कर चुके हैं है ना तो हम class 12th की date sheet पर आते हैं class 12th के जो main examination है वो हम देख लेते हैं कहा से start है वैसे तो 15th feb से start है ठीक है उसके बाद 16 को biotech का exam है लेकिन जो main examination होते है आखिर वो कब से start है वो हम देखते हैं 20th feb 20th feb से आपका main examination है वो start हो जाएंगे हिंदी elective और हिंदी core का exam आपका 20 feb को है after that अगर मैं बात करूं यहाँ पर आपके next जो आपका subject है वो है आपका English elective and English core इसका examination 24th यानिकि 4 दिन का gap आप लोगों को मिल गया है इन दोनों ही subjects के बीच में Hindi और English के बीच में उसके बाद 24th के बाद आपका सीधा examination रखा गया है 28th चार दिन के gap के बाद 28th का examination है जो की chemistry का examination है टाइमिंग वही है 10.30 to 1.30 आपका examination होगा ठीक है chemistry आपका exam यहाँ रख दिये गया है उसके बाद अगर मैं बात करूं जोग्रफी का exam 2nd March को मैं non-med, medical, commerce, arts यह सारी साइट जो है इन सभी के examination के बारे में बता रही हूँ तो mixed up है आप लोग देख सकते हो उसके बाद अगर हम बात करूं physics जो non-med और medical side के बच्चे उनके लिए अच्छी बात है कि 28th का chemistry है और 28th के बाद directly सीधा 6th को आपका क्या है physics है ठीक है 6-7 दिन तो यहां पर सारी language का examination है language के बाद maths जिसे काफी बच्चे डरते है ठीक है maths का examination है वो 11th को है तो आप यह देख सकते हो अगर आप non-med के student हो तो आपका जो physics का examination है वो 6th का है और 6th के बाद around 4-5 दिन के gap में आपका 11th March का maths का examination रखा गया ठीक है तो preparation इस तरीके से करना कि यह है complete revision कर पाओ ठीक है complete revision की और preparation की strategy में आप लोगो को बताऊंगे किस तरीके से आपको यह days manage करने है यह जो आपके दो महीने इन दो महीनों को आपको किस तरीके से manage करना है ताकि आपको last moment में कोई भी परेशानी ना हो तो आप लोग इस चीज का ध्यान रखेंगे channel को subscribe कर ल आपको एक्जाम कब है 16th March को ठीक है तो यानि कि वो बच्चे जो medical side के हैं उनके लिए 6th March के बाद directly 16th March का paper है बायो का अगर आपने physical education ले रखिए तो आपको बीच में 13th का भी एक exam देना है जो कि physical education का है उसके बाद हम बात करते हैं 17th March का economics का examination है आपका उसके बाद हम यह economics का है 17th देन दो दिन के gap के बाद आपका 20 का है political science अगर IT वाले students हो computer लिया हुआ है तो आपका 21st March को IT का paper है information technology का after that computer science का अलग से है business studies का आपका 25th का है बिजनेस का अब accounts का कब है बच्चो accounts का 31st को है history का 29th को है ठीक है तो जादा gap नहीं दिया गया है इन में लेकिन सही आपको पहले से आप देखो यह जो date sheet है इसकी according आपको पहले से prepare करना है क्योंकि आप देख रहे हो 2-3 दिन के gap दिये गया है जादा gap कई examination में नहीं दिये गया है यहाँ पर home science का 1st April को है और 3 April को आपका sociology का examination है उसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पर सारी language है language को बाद psychology जो extra जो बच्चे subjects लेते हैं ठीक है उसमें psychology होता है जिसका examination सबसे last में है 5th April को ठीक है तो आपके examination तो start होने वाले है 20 Feb से और खतम हो जाएंगे 5th April को तो all the best to all of you आप लोग नीचे यह आपर जितने भी rules लिख्यों है यह जरूर पढ़ लेना 10.30 से आपका examination है और सुबह सुबह क्या आपको करना है ठीक है 10.30 से पहले किस तरीकी से आपको prepare करना है कि अपने आपको examination देने जाना है इस सब के उपर video मिलने वाली है और bio के लिए तो complete आपको notes और questions मिलने वाले ह तो channel को subscribe करके रखो video पसंद आती है like और share करना ना भूलें तब तक के लिए have a good day बाबाई